एक प्रसंद आया है कि 2019 में भारा सरकार नई सिक्षा नीती लेके आ रही है तो पुरानी सिक्षा नीती क्या थी? खांस्तर और से एक उपासक ने कहा है एक दर्सक ने कि आप बताएं कि बुद्ध के समय में सिक्षा नीती कैशी थी? जो बुद्ध का दर्सन है या फिलोस्पी है उस पूरी फिलोस्पी में एक बात निकल के आती है जो बहुत इंपोर्टन्ट है उस दस्ण के अनुसार अगर पूरे विस्व में जो एरिया असिक्षित रहेगा जिसके पास सिख्षा नहीं होगी, जानकरी नहीं होगी वो हिस्षा उस दूसरे हिस्ञे का गुलाम रहेगा जिसके पास जानकरी होगी यानि कि कम जानकारी वाला जादा जानकारी वाले का गुलाम रहेगा ये उस पूरी एजूकेशन का सिस्टम का सार है जो बुद्ध ने डवलप की और जो बुद्ध ने खुद पैदा की बुद्ध की जो education policy है वो पूरी दुनिया में बहुत गजब की और बहुत कमाल की है ऐसी गजब की और ऐसी कमाल की technique और ऐसी system और ऐसा तंतर ऐसा system पूरी दुनिया में आज तक इजाद नहीं हुआ, पैदा नहीं हुआ, डबलप नहीं हुआ, क्रियेट नहीं हुआ सिख्खा, पदंग, समाध्यामी आप उनकी भासा में पढ़ते होंगे, जब वो बारबार बोलते हैं सिख्खा, पदंग, समाध्यामी सिख्खा माने बाद में जो भासा change हुई, जिसमें सह की जगेशे आया है तो शिक्षा कर दिया पदंग माने पैर भी होते हैं और पदंग माने पद भी होते हैं, यानि कि जो सिख्षा है उसके पद के अनुसार चलने की मैं आदर डालता हूँ या प्रण करता हूँ, ऐसा करके वो बारबार बोलते हैं बेसिकली सिख्षा है क्या सिख्षा है क्या क्योंकि बुद्ध के समय में अक्षर नहीं थे, जो अलफा बैट हैं कहें कहें एबी सीटी, अलिबेपे या हम कहें बाद में उड़ा, एड़ी, एड़ा या जो भी अलफा बैट दुनिया में आजिएट में हजारों हैं, तब एक भी अलफा बैट नहीं था, मगर फिर भी उन्होंने यूनिवस्टीज खोली, फिर भी उन्होंने स्कूल खोले, फिर भी उन्होंने कॉलिज खोले, जिनको वो बिहार बोला करते थे, और बिहार के का नाम जो पढ़ा मगद से, मगद राजय से वो इसलिए पढ़ा, क्य उन्होंने 12 यूनिवर्ष्टियां बहुत टॉप लेवल की बनाई जिसमें पूरी दुनिया के लोग पढ़ने आते थे और भारत में पढ़ाईकार एजूकेशन का सिस्टम टॉप लेवल पे था पूरी दुनिया में सारी की सारी यूनिवर्ष्टियां नंबर वन रेंग की वर्ड के हिसाब से बेसिकली वो समझ गये थे कि जो नॉलिज का ट्रांसफर है क्योंकि उस समय तक वो नॉलिज देते थे ग्यान देते थे जो उन्होंने खुद डवलप किया खुद पाया उस ग्यान के आधार पे उन्होंने ये पाया कि अगर ये समय ग्यान यानि सही जा कारी सही नॉलिज अगर मैं विस्व को देता हूं तो विस्व का बैटरमेंट होगा और अगर वो विस्व को देते हैं तो मुलकों का देश का बैटरमेंट होगा उनका डबलमेंट होगा उनका अच्छा होगा उनका विकास होगा वो आगे बढ़ेंगे तरक्की करेंगे और अगर देश का होगा तो प्रांत श्टेट का होगा और श्टेट और प्रांत का होगा तो नगर का उपनगर का गाओं का तहसील का फिर महले का होगा और आखिर में ये परिवार में जाएगा और परिवार में एक इंडुजुल का विकास होगा इसको हम उल्टा करके आज की सं का गाओं का नगर का विकास होगा उससे शहर का विकास होगा उससे पूरे श्टेट का और उससे पूरे देश का पूरी दुनिया का इसलिए सिख्खा जो है वो हर एक आदमी का एक fundamental right है जो उसे मिलना चाहिए और ये duty है सरकार की के सरकार उसको compulsory education सिख्षा दे जैसे बुद dedicated थे और वो born to teach होते थे यानि पढ़ाने के लिए ही पैदा होते थे और जिनको पढ़ाने के इक्षा होते थी वही जाते थे बुद्ध उनको सम्यक चीज पढ़ाते थे कभी उनको destructive या उल्टी चीज नहीं पढ़ाते थे क्योंकि पढ़ाई का मतब तो उल्टा भी हो सकता है आप उनको युद्ध सिखाएंगे वो युद्ध सीख जाएंगे आप उनको जहर सिखाएंगे वो जहर सीख जाएंगे आप उनको अच्छा ग्यान सिखाएंगे वो अच्छा सीख जाएंगे इसलिए बुद्ध हमेंसा सम्यक चीज सिखाते थे और जितने भी उनके संग थे या जितना भी संग में structure जितने भी संग के teacher थे वो सारे के सारे आते थे यह सोचके कि हमें सिखाना है और वो सिखाते थे और जब वो सिखाते थे तो कुछ लेते नहीं थे क्योंकि उनका सिर्फ यह था कि 12 वैसे पहले उन्हें खाना-खाना है वो भी मिलके-बैटके मिलगा तो ठीक है, कंपल्षन नहीं था, आपके उपर कंपल्षन नहीं था कि आप उनको कुछ ना कुछ देंगे, मगर उनकी तरफ से कंपल्षन था आईए बड़ों केता था आईए और पढ़िये और वो education free होती थी और जगे जगे जाके और जो सीखता था वो teacher बनता था वो आगे चलता था इस परकार पूरे देश में एक change चली सीखना सिखना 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 और पूरा भारत पढ़ गया आसो के समय तक तो पूरा भारत पढ़ा हुआ था और तब तक तो लिपी भी आ गई थी बुद्ध के education system में equal education थी यानि के एक समान education थी education का अलग-अलग level नहीं था क्योंकि अगर अलग-अलग तरह की सिख्षा होगी उसमें तो discrimination आएगा फिर जो अलग उसमें छोटा बढ़ा हो जाएगा फिर उसमें जगड़ा होगा और मुल्क बीच में रुख जाएगा देश रुख जाएगा तरक्की नहीं होगी क्योंकि जगड़े में difference पैदा हो गया पढ़ाई में difference आ गया बुद्ध जो पढ़ाते थे वो आम भासा में पढ़ाते थे उन्होंने चांदस या वैद की ये वैद की यो चांदस उस भासा को बोलते थे जिसमें वैदों को बोला जाता था वैद जो बोले जाते थे या चंद जिसमें बोले जाते थे उस भासा को उन्होंने मना कर दिय क्योंकि वो भासा आम पब्लिक की भासा नहीं थी, वो कुछ बहुत खास लोगों ने अपने लिए गुप्त भासा बनाई हुई थी, आज भी वो भासा पब्लिक में आम नहीं हैं, और कभी भी वो भासा पब्लिक में आम हुई नहीं, आम भासा जो थी वो पालित थी, प्रैक इसले भासा नहीं रखी और उसके लिए मना भी कर दिया तो education का पहला label उन्होंने समझाया कि जब education को आगे तक transfer करना है सिख्खा को transfer करना है knowledge को transfer करना है तो आम आदमी की भासा जिस भासा को जानते है उसी में transfer करना चाहिए ताकि समय बचे और वो जल्दी से सीख जाए और आप किसी ऐसे बच्चे को जो वो सीखना चायता है और दूसरी भासा में सिखाएंगे, उसे भासा आती नहीं, वो सीखेगा नहीं, उसका इंटरेस्ट खतम हो जाएगा और वो पढ़ाई बीच में छोड़ देगा, वो जाएगा नहीं, डड़ेगा फिर फिर बात अच्छी लेता भी है, तो वो पूरे सारे टीचरों का संग का होता है, संग का होगा तो लेगा, यानि कि किसी भी आदमी के लिए एजुकेशन का उन्होंने इस पश्ट रूप से कहा कि इसमें पढ़ाई के बदले में कोई पैसा लेना देना नहीं होगा, यानि कि पढ़ाई कभी भ लोगों के हाथ में या capitalist नहीं बरेगी, इसका website नहीं होगा, उन्होंने इस पश्ट मना किया, तो चलता कैसे था, उस समय का system में जो वहां का राजा होता था, वो उस बिहार को कुछ जमीन देता था, जैसे नालंदा के case में, नालंदा में जो राजा था, राजा ने ले दियते नहीं थे, इस्टुडेंट का खाना पीना रहना सब उसी से हो जाता था, या राजा उनको दो चार गाउं दीता था, जहां से जो रिवेनू आता था, रिवेनू का मतलब था, उस समय अनाज या फल सब्जी आती थी या दूद आता था, वो उनको मिल जाता था, इसलिए राजा की जुम्तारी थी, इससे राजा को क्या मिलने वाला था, राजा जानता था कि अगर मेरे देश में सब पड़ लिख जाएंगे, तो ये पूरी दुनिया में जाएंगे, वहां काम काज करेंगे, ये जो भी काम करेंगे उसका रिवेनू जादा मिलेगा, खे इसलिक भी है, कि जिस देश के अंदर ज्यादा कमाने वाले और अच्छे कमाने वाले लोग होते हैं, उसके अंदर टेक्स भी ज्यादा आता है, और वो तेजी से डवलप करता है, हम आज भी देख सकते हैं, कि जो विक्सित या डवलप कंट्री हैं, उनके सारे लोग तो नौक नी करते हैं, अपने देश को पैसा भेजते हैं, या अपने देश में बहुत अच्छा काम करते हैं, तो ज्यादा टेक्स देते हैं, अगर लोग पड़े लिखे नहीं होंगे, तो टेक्स नहीं दे पाएंगे, अच्छा काम नहीं कर पाएंगे, जब टेक्स ज्याद का राजा का दायतु है कि वो अपने असेट्स को यानि कि अपने जो रिसोर्स हैं, हुमन रिसोर्स हैं, जो व्यक्ति हैं, पूरे उस देश के उन सब को पढ़ाएं, ताकि देश में ज्यादा रिवेन, ज्यादा पैसा आए, ये सबसे एक important point उसका रहा, इससे भी बड़ी बात ये रही, कि उन्हों ने ये पाया, कि अगर सभी पढ़ जाते हैं, तो सभी पढ़ने से, जो crime का rate है, वो घट जाता है, जो वेबचार का rate है, वो कम हो जाता है, जो crime का rate है, वो कम हो जाता है, और लोग गंदी आतों में नहीं जाते हैं, वो खुद समझ जाते हैं, जैसे अगर देश के सारे नागरिक पढ़ जाएं, तो कभी भी लोटा लेके खुले में सौच करने नहीं जाएंगे, जैसे आज देश की हालत है, कि जो सरकारी अधिकारी है, वो कैमरा लेके सुबह पांच बजे फूटो खींचते हैं, कि कहीं कोई खुले में सौच में तो नहीं है, मगर अगर वो पढ़ा लेका व्यक्ति होगा, तो खुले में जाए गा नहीं, क्योंकि उसे पता है कि खुले में जाने के नुकसान क्या है या क्या नहीं है या railway track पर जो लोग थूकते हैं या हगते हैं तो railway track पर फिर वो ऐसा काम नहीं करेंगे क्योंकि पढ़ा लिखा आप भी समझ जाता है क्या बार लोग परशान होते हैं कि हमारा driver गाड़ी के अंदर खास रहा है या थूक रहा है इससे हमें जर्मस ना जाएं वैक्टिरिया ना जाएं बीमार ना जाएं मगर अगर पढ़ा लेखा driver होगा तो वो जानेगा कि मेरे थूकने चीकने से क्या होता है और अबल तो वो बीमार होगा ही नहीं तो पढ़ाई से देश को बहुत लाव है देश की स्वस्थे को बहुत ज़्यादा लाव है इसलिए बुद्ध ने ये सारी बाते समझी और education को उन्होंने part of the government का system का बनाया essential part और उन्होंने उसको खुब पढ़ाया और पढ़ाने की प्रब्रा रखी इसलिए असोग जैसा राजा काम्याब रहा क्योंकि उसके राज्य में सभी पढ़ते थे और सभी पढ़े लेके होते थे बुद्ध की education policy क्या जो सबसे जवजस्त हिस्सा है वो ये रहा कि वो इतनी जवजस्त education थी कि पूरी दुनिया में वो फैल गई और पूरी दुनिया में उसका फाइदा उठाया जापान जैसा कंट्री भी उस education को एडॉप उस policy को एडॉप करके अपने यहां दुनिया में सबसे ज़्यादा university खोलके सबसे ज़्यादा प्लाता है और उसके बच्चों में सबसे ज़्यादा discipline होता है और वहां crime rate सबसे कम होता है तो जापान का या Buddhist country जितने भी हैं उनका example आप अच्छी तरह से देख सकते हैं भारत में जो education में पढ़ाई जाती है बेसकल भारत में रोजी रोटी की पढ़ाई है यानि कि बच्चे को पहले दिन से पैदा होते ही ये चिंता हो जाती है माब आपको कि इसको engineer, doctor या इसको बहुत ज़्यादा पढ़ाने वाला बनाना है और ये बहुत ज़्यादा पैसा कमाए यहां अक्षर ग्यान का मतलब यानि जो पढ़ाई है उसका मतलब सरी business है उसका मतलब सरी पैसा कमाना है देश को बढ़ाने का या अपने आपको आगे बढ़ाने का जो education का system है जो capitalist education हो गई है ये भारत में system बाहर से आया है ये बुद्ध का system नहीं है भारत को पीछे करने का और कमजोर करने का ये सबसे बड़ा सड़ियन्त है कि सिक्षा का website करना कर दिया सिक्षा को बिजिस में बना दिया क्योंकि एक बच्चा अगर पढ़ेगा एक परिवार अगर पढ़ेगा एक अगर city country पढ़ेगा तो वो पूरी दुनिया में फैल जाएगा इसका उधारण आपने जगे जगे देखा होगा कि पढ़े लेखे लोगी बाहर अगर दुनिया में विसवजेता बनना है भारत को अगर सोनी की चणिया बनना है तो सारी की सारी education policy वही एडॉट करनी पढ़ेगी जो बुद्ध के समय थी जो असुक के समय थी असुक के समय और बुद्ध के समय residential जो study या college का system होता था वो सबसे बढ़िया था बच्चा 24 घंटे वहीं पढ़ता था तीन साल का course वो 6 मिने में खतम कर ले दिद्ध देता था फिर वो higher study या higher education के सिंगलें त्यार होता था और फिर वो सेवा करता था टीचर वही बनते थे जिनकी इक्षा होते थे यानि born to teach जो पैदा ही पढ़ाने के लिए हुए है वही teacher बनते थे willingful वाले ऐसा नहीं है जैसे आज कल teaching क्या हो गया है आज की date में teaching पेट भनने का जरिया हो गया है हमको कैसे ही नौकरी मिल जाए teacher की मिल जाए हमें servant की मिल जाए हमें LDC मिल जाए UDC मिल जाए अफसर बन जाए कहीं न कहीं हमारा रोजी रूटी का जुगार हो जाए काम कुछ और करना चायता है व्यक्ती कर कुछ और रहा है इसलिए किसी बच्चे का education कहीं नहीं हुआ तो वो सोचता है कि education के एदर ही हो जाए B.Ed में हो जाए B.T.C में हो जाए वो उसमें जे लेता है फिर उसमें कॉर्स करने के बाद में teacher बनता है willing teacher नहीं है अगर teacher ही willing नहीं होगा teacher ही अपनी इच्छा से नहीं बनेगा तो वो class में पढ़ा भी नहीं पाएगा इसलिए education system में higher level तक free और equal education होनी चाहिए एक ही language में होनी चाहिए और सारा system जितना भी है वो देश हित्में और देश भक्त के हिसाब से होना चाहिए देश को आगे बढ़ाने वाला होना चाहिए व्यक्ति को खुद को आगे बढ़ाने वाला नहीं होना चाहिए अगर सब नहीं पढ़ेंगे तो फिर पढ़ाई के माइने खतम हो जाते हैं क्योंकि एक पढ़ा लेखा आदमी एक अनपर से बात करेगा तो समानता नहीं रहेगी फिर देश में छीना जप्ती होगी इसलिए बुद्ध के बनाए हुए नियम बुद्ध के बनाए हुए पैंसिपल बुद्ध की बनाए हुए पॉलिसीज जिन भी देशों ने इसको अडॉप्ट किया है वो बहुत आगे निकल गए जिन देशों ने अडॉप्ट नहीं किया या जिन देशों में थी उसमें कैपिलिस्ट पॉलिसी आ गई वो देश उन देशों के गुलाम हो गए और वो गुलाम रहेंगे जब तक वो समान सिक्षा, एक्वल सिक्षा और कंपल सरी सिक्षा के लेवल को अडॉप्ट नहीं करेंगे धन्यवाद झाल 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 झाल